Cross cultural psychology, emotion evaluation and judgement, इसमें जो सवाल हैं वो इस तरह के होते हैं। हम इमोशंस को एवेल्युएट कैसे करते हैं, यानी अपने मैं क्या महसूस कर रहा हूँ या दूसरे के कि वो क्या महसूस कर रहा है। साइकोलॉजी उसको क्या करती है? साइकोलॉजी दूसरे से पूछती है कि आप क्या महसूस कर रहे हैं, या लोग खुद अपने बारे में जवाब देते हैं कि हम क्या महसूस कर रहे हैं। क्या जिस तरह के इमोशन किसी के हैं, क्या हम उसके हिसाब से लोगों को जज भी करते हैं? मसलन कोई बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है आमतौर पे और उसके चेहरे पे आ जाता है, तो उसके बारे में लोगों की एक सोशल जजमेंट होती है। कुछ कल्चर में गुस्सा करने वाले लोग जो हैं वो बहादुर समझे जाते हैं और कुछ कल्चर में वो बुज़दिल समझे जाते हैं। जापानीज़ या चाइनीज़ कल्चर में गुस्से के एक्सप्रेशन को बहुत ज़्यादा करने वाले को बचपना, इमेच्योर या बुज़दिल कहा जाता है, जबकि अमेरिकन कल्चर में, काफ़ी हद तक इंडिया पाकिस्तान के कल्चर में गुस्सा करने वाले बंदे को बहादुर या बहुत असर्टिव और कंट्रोलिंग समझा जाता है। तो ये इस कल्चर के पर्सपेक्टिव की वजह से ये होता है कि माएँ अपने बच्चों को ये बताती हैं कि गुस्सा करना जो है बहादुरी नहीं है, कमज़ोरी है, क्योंकि बहादुर वो होता है जो अपने गुस्से को कंट्रोल कर सके। अच्छा, ये इस्लाम का भी पर्सपेक्टिव है, लेकिन मुस्लिम कंट्रीज़ में, पाकिस्तान में इस पर कोई अमल नहीं होता कि हम गुस्से को कंट्रोल करने को बहादुरी समझें। लेकिन कुछ और ममालिक हैं उनमें मैंने ये देखा है, मसलन मलेशिया है, मोरक्को है, उन वो भी मुस्लिम कल्चर हैं, वहाँ पे गुस्से के साथ शाउटिंग या हाइपर बिहेवियर जो है उसको अच्छा नहीं समझा जाता। तो कल्चर और इमोशन की जजमेंट के बारे में बात थी। फिर क्या हम इमोशन कंट्रोल करने को वैल्यू करते हैं कि इमोशन कंट्रोल करने आने चाहिए? अच्छा, अगर आप थोड़ा टीवी ड्रामों का एनालिसिस करें, डायलॉग का करें, तो अक्सर ये मिलेगा, भाई खुद पे काबू रखो। ये अर्तुग़रुल गाज़ी का एक सेंटेंस है, भाई खुद पे काबू रखो। अच्छा, अब वो गम पे भी कहते हैं और वो गुस्से के मामले में भी कहते हैं, और ये आपको हर कल्चर में, हर जगह, ड्रामों के अलावा रियल लाइफ में भी मिलेगा। अगर कोई बहुत खुशी में भी ओवर एक्साइटेड हो रहा हो तो उसको भी कहते हैं कि बस बस काफ़ी है। तो इसका मतलब है कि हम इमोशन को कंट्रोल करना, रेगुलेट करना जो है वो हर कल्चर का एक हिस्सा होता है। कौन से इमोशन रेगुलेट होते हैं, खुशी या गुस्सा या सैडनेस? इसमें कल्चर्स में बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, कुछ कल्चर्स में सैडनेस शो करना जो है ना वो स्टिग्मा है, मतलब आपने उदास शक्ल नहीं दिखानी। हमारे यहाँ भी कुछ हद तक है, उदास शक्ल को लोग पसंद नहीं करते, और इसमें फैमिलीज़ के कल्चर भी फ़र्क होते हैं। तो कल्चर के हिसाब से कुछ कल्चर में गुस्सा नहीं दिखाना चाहते, कुछ कल्चर्स में डिसगस्ट का जो इमोशन है उसको बुरा समझा जाता है, कुछ में डर नहीं दिखाना, डर को शो नहीं करना, डरे हुए पता नहीं चलना चाहिए किसी को। लेकिन कुछ जगहों पे फियर जो है वो एक नॉर्मल इमोशन है, और जब उनको ये सिखाया जाता है कि जब डर रहे हो तो बता दो कि मुझे डर लग रहा है। असल में इमोशनल इंटेलिजेंस और इमोशंस की जो तालीम है वो बहुत अहम है। आप अपने बच्चों को ये सिखाते हैं या यंग लोगों को कि it's all right to feel a certain emotion, किसी को जज नहीं करना चाहिए कि वो डरता है या उसको गुस्सा आता है या वो उदास हो जाता है, बल्कि उसको अपने इमोशंस को समझना और उन पर काम करना चाहिए। इसका ताल्लुक मेंटल हेल्थ से भी है। जहाँ इमोशंस का हेल्दी एक्सप्रेशन हो, वो कल्चर्स जो हैं उनमें मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स कम होते हैं। अब इमोशन की आगे अगर आपने रेगुलेशन देखनी है तो मैंने आपको ये एक स्केल है जो डायरेक्टली स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से लिया है, इसीलिए इसकी साइटेशन दे दिया है क्योंकि ये पब्लिक है। इसकी इंस्ट्रक्शन भी आप पढ़ सकते हैं कि हम आपसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं आपकी इमोशनल लाइफ के बारे में, आप अपने इमोशंस को कंट्रोल, रेगुलेट या मॉनिटर, मैनेज कैसे करते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये आपकी इमोशनल लाइफ के बारे में है, आप चाहें तो इनका जवाब दें, चाहे तो ना दें कि आप अपने इमोशंस को किस तरह शो करते हैं बिहेवियर में या ज़बान से या जेस्चर में। और ये एक जैसे लगेंगे आपको, लेकिन ये काफ़ी मुख्तलिफ हैं एक दूसरे से, ठीक है। हर क्वेश्चन को वन टू फाइव पे रेट करें। ये है instructions, you can access it from the website, I provided it here. अब ये इमोशन रेगुलेशन का है, पहला आइटम है, when I want to feel more positive emotion such as joy or amusement, I change what I am thinking about. दूसरा, I keep my emotions to myself. तीसरा, when I want to feel less negative emotion such as sadness or anger, I change what I am thinking about. यानी मैं खुद को ये कहता हूँ कि नहीं गुस्सा नहीं आ रहा तुम्हें, या नहीं नहीं तुम, मैं तो उदास नहीं हूँ। तो इसका मतलब है कि जब वो नेगेटिव इमोशन को कम करना चाहते हैं तो खुद से टॉक करते हैं। ये सवालात हैं जो हम लोगों से पूछते हैं और उससे हमें ये पता चलता है कि वो अपने इमोशंस में मैनेज कैसे कर रहे हैं उनको। चौथा आइटम देखें, when I am feeling positive emotions I am careful not to express them. यानी मैं फिर उन्हें शो नहीं करना चाहता जब मुझे कोई अच्छा खुशी महसूस हो रही है। आप जब इसको पढ़ रहे होंगे तो आपको कुछ लगेगा कि ये बिल्कुल मेरी तरह का बात है, मैं भी ऐसे करती हूँ या करता हूँ, और कुछ आपको लगेगा कि नहीं मैं तो ऐसे नहीं करता। This is a self report method about your own emotions regulation in that is used cross culturally. और एक पिछली कहीं क्रॉस कल्चरल रिसर्च में मैं उसका रिव्यू भी पेश कर चुकी हूँ कि कल्चर्स में क्या फ़र्क है इमोशन रेगुलेशन में। वो हमने एक बहुत बड़ी हमने एक स्टडी की थी, जितने कल्चर्स में इमोशन रेगुलेशन का काम हुआ है उसको इकट्ठा किया तो ये पता चला कि कल्चर्स आपस में फ़र्क हैं जिस तरह वो जज्बात को कंट्रोल या मैनेज करते हैं।
स्ट्रेसफुल सिचुएशन हो तो मैं ये सोचती हूँ कि मैं कैसे अपने आप को काम डाउन रखूँ, ठीक है। ये फिफ्थ नंबर आइटम है। आप किस हद तक इससे एग्री करते हैं? क्या आप भी ऐसा करते हैं? अब अगर मैं आपका भी ले लूँ और जापान के भी बीस लोगों का ले लूँ और बीस चाइना के भी ले लूँ और छब्बीस लोग इंडिया के भी ले लूँ, तो ये इसी टॉपिक पे क्रॉस कल्चरल रिसर्च बन जाएगी। और फिर हम ये देखेंगे कि हमने हर मुल्क से एक बड़ा सैंपल ले लिया, लेट्स से टू हंड्रेड फोर हंड्रेड का, और फिर उनको आपस में देखा कि क्या इनके कौन से इमोशन एक दूसरे से फ़र्क है। इसकी पूरी स्कोरिंग भी नीचे दी हुई है। आइटम वन, थ्री, फाइव, सेवन, एट और टेन जो है ये कॉग्निटिव रीअप्रेजल, यानी आप अपने दिमाग में अपने इमोशंस के बारे में अपनी सोच को बदल लेते हैं। और आइटम नंबर टू, फोर, सिक्स, नाइन जो है ये एक्सप्रेशन सप्रेशन है, विच मीन्स एक्सप्रेसिव सप्रेशन का मतलब है कि आप उस इमोशन को जाहिर करने से या एक्सप्रेस करने को दबाते हैं, अपने जज्बे को दबाते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है से, when I am feeling negative emotions I am careful not to express them. तो इसको क्रॉस कल्चरली भी स्टडी किया गया है। ये है Emotion Evaluation and Judgement.